जो वहां की अभी सांसत हैं, उनसे वो अमेठी के लोग बहुत परिशान हैं, बस वो यह देख रहे हैं कि गांधी परिवार के उपर कैसे कुछ बेपुनियाद, कोई सवाल उठाएं, इर्जाम लगाएं और बस शोर शराबा करें। वो चाहते हैं कि गांधी परिवार का कोई भी सदस्य वापस आए, वहां वो भारी बहुत से जिताएंगे, मैं वहां अपना पहला कदम अगर राजनीती में रखता हूं और सांसत बनने की सोचता हूं तो मैं अमेठी को ही रेप्रिजेंट करूँ। मैं पहले तो अमेठी के लोगों को और राइबरेली के लोगों को जरूर चाहूंगा कि कोई भी उनको रेप्रिजेंट करें, जो भी वहां का सांसत हो, वो उनकी प्रगती की बात करें, उनकी अच्छाई की बात करें, और सुरक्षा की बात करें, और भेदभाव की राजन परिशान हैं और अमेठी में उनको लगा है कि गलती हुई क्योंकि उनका मेरिख्याद से ज़्यादा वहां आना जाना नहीं है वहां कुछ प्रगिती के बारे में नहीं सोच रहे हैं बस वो यह देख रहे हैं कि गांधी परिवार के उपर कैसे कुछ बेपुनियाद कोई सव परिवाल उठाएं, इर्जाम लगाएं और बस शोर शराबा करें और अपनी पुजिशन का गलत इस्तमाल करें तो मैं देखता हूं कि ज़्यादा तर वो उसी में लगे हुई हैं और क्योंकि बरसों से गांधी परिवार ने अमेठी, राइवरेली, सुल्तानपुर, अमेठी के लोगों को लग रहा है कि उन्होंने गल्ती की, कि स्मिर्थी जी को जटाया और राहूल को वहां से जो भी है कि कोई और कंस्टिट्विशी ढूननी पड़ी या जो भी है पर मुझे लग रहा है कि वो चाहते हैं कि गांधी परिवार का कोई भी सदस्य वापस आ आएंगे यहां तक कि वो मेर से भी प्रेड़ना करते हैं और आशा करते हैं कि मैं वहां अपना पहला कदम अगर राजनीती में रखता हूं और सांसत बनने की सोचता हूं तो मैं अमेठी को ही रेप्रेसेंट करूँ क्योंकि मैंने निन्यानवे से अपनी जो प्रचार प्र प्रिटिक्स बहुत अलग थी क्योंकि वहां संजे सिंग थे और वहां का देशत फलाई हुई थी और हम लोग रात भर समेधन शील एरियाज में होते थे और वहां पोस्टर लगाए और बस्ते बाटे और अपने कारेकरता के साथ दिन भर रात भर मेहनत की उनको होसला और कि हम लोग है और वो डटे रहें अपने जो भी उनकी एरिया है जो उनका बूत है उसके उपर पूरा डटे रहें तो उनको पता है कि हमने कितनी मेहनत की और कितना भायचारा और प्रेम था और अभी वी है और वहां के लोग जिनके साथ मैंने काम किया, महनत की, वो अभी भी मेरे घर के बाहर, दफ्तर के बाहर, सोशल मीडिया के द्वारा वो मेंसेज भेजते हैं, मेरे जनम दिन पर वो केक काटते हैं और लोगों को कुछ न कुछ लंगर वगेरा या सेवा करते हैं, क्योंकि उनको प रिकलांक लोगों को और अंदे बच्चों के साथ जितनी महनत मैं कर सकता हूँ और जो भी चारिटी में पूरे समय अपना निकालता हूँ, और मेरे धार्मिक दौरा होता है, अब तो वो लोग भी जरूर मेरे जनम दिन और अलग-लग त्योहार मेरे नाम से बनाते हैं, और कुछ ना कुछ पहां के लोगों को पारते हैं